नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इंडिया न्यूज में। मैं हूं आपके साथ कशिश पांडे और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं अंकित चंदेल और हैप्पी रोशन। तो आज हम बात करने वाले हैं अभी जो मूवी आई थी Adipurush, उसमें काफ़ी विवाद हुआ। तो वहीं विवाद के चलते जो है उसमें कुछ डायलॉग्स थे वो चेंज भी करे गए हैं, कभी कोई ट्वीट कर रहा है, कभी कोई कुछ कर रहा है। तो उस पर अंकित, और अभी फ़िलहाल में Adipurush के जो डायरेक्टर हैं उन्होंने इस मूवी की जो टिकट है वो हाफ कर दिए, क्योंकि तीसरे चौथे दिन जो उनके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन है उसमें काफ़ी गिरावट देखने को मिली। तो शायद उनकी तरफ से एक ये स्ट्रैटेजी हो सकती है बॉक्स ऑफिस पर जो कमाई है वो बढ़ सके। तो इस पे अंकित आपका क्या राय है?
जी कशिश, एज अ ऑडियंस अगर आप मेरे से पूछें तो मैं ये कहना चाहूँगा कि Adipurush फिल्म आपको, अगर आपको सच में रामायण देखनी है तो देखनी ही नहीं चाहिए, क्योंकि आपको उसमें कुछ और पोर्ट्रे किया जा रहा है रामायण के नाम पे। हमारी संस्कृति जो है उसका मजाक उड़ाया गया, उसमें कई सारे ऐसे डायलॉग्स हैं जो कि बोले तक नहीं गए थे, और कई रावण को जो है मांस का टुकड़ा हाथ में जहाँ पे दे, हाथ में उनके दिखाया, जबकि वो पंडित थे, और ना मुकुट उनके सिर पे रखा हुआ है, ना सिंहासन है, ना कुछ है। और पूरा आप देखा जाए तो हॉलीवुड की एक मूवी है जिस थॉर की, जहाँ पे एसगार्ड जो है उनका पूरा घर होता था, वही सेम उन्होंने कॉपी पेस्ट करके राम की, राव, रावण की जो लंका जो है उसका सेम कुछ एक चेंज भी नहीं किया, वो कर दिया है।
सेम रावण का अलग
ठीक है, अगर आपको एनिमेटेड मूवी बनानी थी तो पूरी एनिमेटेड बनाते। हनुमान जी को आपने ना उनके गदा जो है वो प्रॉपर वैसी है, ना उनका जो आउटफिट है वो वैसा है। हनुमान जी क्योंकि वो ना इंसान थे ना वानर थे, अगर आप उनको वानर बनाना चाहते थे तो फिर वैसा पूरा लुक देते, अगर आप उनको इंसान रूप में दिखाना चाहते थे तो हनु तो उनके, हनु जो होता है जो हमने देखा है बचपन से, वो तो कहीं भी लुक नहीं था।
हाँ
वहीं जो है सीता माता के डायलॉग्स उन्होंने चेंज किए हैं। हनुमान जी को जो जब वो अशोक वाटिका में जाते हैं तो वहाँ पे वो जो वहाँ का पूरा कंट्रोल करता है, वहाँ का जो चौकीदार काइंड ऑफ वो होता है, तो उसको बोलता है कि आप अपनी बुआ के खेत में आए हो या अपनी बुआ के बगीचे में आए हो। तो ये हनुमान जी जो इतने बड़े चिरंजीवी हैं, उनको कोई मतलब ऐसे कोई आदमी ऐसे बोल सकता है कि तू अपनी बुआ के खेत में आया? तो बेशक कई सारे, और मनोज मुंतशिर को मैं ये कहना चाहूँगा कि आपने पता नहीं क्या सोच के डायलॉग्स लिखे हैं, और जो पांच डायलॉग्स हैं सबसे ज़्यादा विवाद में, कई सारे उसमें जहाँ पे मेघनाथ को हनुमान जी के ऊपर भारी पड़ते हुए दिखाया गया, जबकि बचपन से मैंने भी रामायण देखी है तो मैंने तो कहीं ऐसी चीज़ पढ़ी नहीं है।
जी।
और मैंने टिकट करवाई थी, लेकिन मैंने वो टिकट कैंसिल की, और चार दोस्त थे हम, हम चारों ने टिकट कैंसिल कर दी है, और हम तो पूरा बहिष्कार करेंगे इस फिल्म का। और मैं आपको भी चाहता हूँ कि आप ये फिल्म ना देखें। अगर आपको सच में, अगर आपको रामायण देखनी है तो रामानंद सागर की आप जाके रामायण देखिए, पुराने वाली रामायण बहुत अच्छी है, 600 करोड़ नहीं, उसमें बहुत कम लाखों में वो रामायण बनी हुई है, वो जाके देखिए। और उसमें भी अगर आपका टाइम नहीं है तो किताब ले लीजिए, वहाँ उससे पढ़ लीजिए। तो मेरे को तो नहीं लगता कि उससे अच्छा आपके पास कोई ऑप्शन है।
हैप्पी, मैं आपसे एक चीज़ पूछना चाहती हूँ। मनोज मुंतशिर ने जो है अभी एक ट्वीट करा था, उस पर उन्होंने जो है ना बहुत सारी चीज़ें बोली कि मैंने पूरी मूवी में बहुत सारे डायलॉग्स लिखे हैं, बहुत सारी लाइनें लिखी हैं, जिसमें से सिर्फ आपको वो पांच लाइनें ही दिख रही हैं, यानी कि वो उन पांच टपोरी डायलॉग्स की बात कर रहे हैं जो कि उन्होंने लिखी है।
देखिए, ये जो टपोरी डायलॉग्स की बात आप कर रहे हो, सबसे पहले मैं इस पे बयान देना चाहूँगा कि उन्होंने क्या एक टपोरी यूज हुआ था, लंका वाली लाइन।
आप पे उसकी क्या राय है? जी।
आपको पता होगा, सबको पता होगा कि
और वो जो हनुमान जी की पूंछ में जब आग लगती है, बोलते जली ना, जिसकी जलती है उसको पता चलता है।
कि ज, मतलब ये जो टपोरी यूज हुआ था, तो मैं उन उसके लिए स्पेशली उनको कहना चाहूँगा कि मूवी जिसने बनाई, किसने बनाई, जिसने
जी।
Om Raut.
लिखा, किसने लिखा, और जिसने प्रोड्यूस किया, किसने किया, यही लोग जा करके देखे, बाकी लोग तो नहीं देखेगा।
हम्म।
जी बिल्कुल।
जब मूवी आपकी, राइटर आप, प्रोड्यूसर आप, तो देखिए आप, हम तो उनके हिसाब से, उन्हीं के डायलॉग के हिसाब से बोल रहे हैं जब सब चीज़।
जी, और ये अगर आप ये बात कर रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि जली ना, जिसकी जलती है उसको पता चलता है, तो रा, रावण ने ऐसी बातें कब गई?
तो यहाँ, यहाँ हम तो चाहते हैं कि इनकी भी जले, इनको भी पता चले, क्योंकि इन्होंने काम ही ऐसा किया, अंकित, इन्होंने काम ही ऐसा किया है, इनकी भी जले, इनको भी पता चले।
हाँ, और देखिए, बिल्कुल बिल्कुल हैप्पी। और बात मनोज, आप मुंतशिर ने आपने कहा कि पाँच हज़ार, उन्होंने कहा कि मैंने पाँच हज़ार डायलॉग्स लिखे हैं, उसमें से आप पांच भी बात कर रहे हैं। मैं तो बोल रहा हूँ पूरी जो उन्होंने पूरा लिखा वही विवाद।
पूरी मूवी ही बहुत विवादित है क्योंकि उसमें एक भी सीन ऐसा अच्छा नहीं है।
हाँ, और वहीं मेरे को तो सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कशिश, सबसे पहले Om Raut जी को मैं ये पूछूंगा कि भाई 600 करोड़ आपने कहाँ लगा दी, और मेरे को नहीं समझ आ रहा, आप पांच आपने ट्रेलर बदल दिए, कभी फाइनल ट्रेलर कभी कुछ, उसके बाद भी
वही उन्होंने अ, अंकित मैं एक इसमें ऐड करना चाहूंगी, उन्होंने पहले बोला था कि ये जो मूवी हम बना रहे हैं रामायण पे बेस्ड बना रहे हैं, और जैसे ये मूवी विवादों में आई तो उन्होंने कहा हमने इसमें इसको रामायण से प्रेरित होकर हमने ये मूवी बनाई है आदि पुरुष। लेकिन उसके बाद अभी फिलहाल उनका एक अभी एक इंटरव्यू मैंने देखा था जहां पे उन्होंने बोला है हनुमान जी जो है वो भगवान नहीं थे, उनको भगवान हमने बनाया है। तो इस पे आप दोनों क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, बोलने से बोलना बहुत आसान होता है, कोई भी बोल सकता है।
जी।
और अगर उनको अभी लंका लग तो रही है, जब हनुमान जी के बारे में बोल रहे हैं तो अभी पता है लॉस तो हो ही रहा है, लॉस तो हो ही रहा है अभी।
बोलेंगे तो लंका लगेगी। उन्होंने डायलॉग में बोला कि उनकी लंका अ, लगा दिया, लेकिन
हाँ
संभवतः अगर सच में ये रामायण से प्रेरित होकर बना होता और एक रामायण अगर होता ना, तो इसकी कमाई कम से कम दस गुना ज्यादा होती,
बिल्कुल। बात देखिए,
ज्यादा होती।
जरूर ज्यादा होती, लेकिन इन लोगों ने
देखिए कम, हैप्पी कमाई से ज्यादा है लोगों का प्यार। अगर प्यार मिल जाता तो कमाई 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 की जरूरत ही नहीं पड़ती।
जी। कनेक्ट ही नहीं कर पाते इससे लोग।
अगर पैसे की बात की जाए, पैसे इनके पूरे हो गए हैं, ओटीटी राइट्स इनके बिक गए हैं चार सौ पाँच सौ करोड़ में, और तीन सौ करोड़ का अभी तक कलेक्शन हो गया। पैसे की बात नहीं है, बात है कि लोगों की भावनाओं को जो ठेस पहुंचा है। अब ये कमाई करने की सोच रहे हैं कि जो पैसा पूरा फिल्म का पैसा तो पूरा हो गया, लेकिन उससे एक्स्ट्रा पैसा कैसे कमाए। लेकिन आप किसी की संस्कृति को ठेस पहुंचा के अगर पैसा कमाना चाहते हैं तो वो तो नहीं हो पाएगा।
हम्म।
इंसान बेशक आपको फिर भी माफ़ कर दे, लेकिन भगवान जो है वो देखता है, कर्मा जो है सबको मिलता है। और वहीं हैप्पी मैं ये भी चीज़ ऐड करना चाहूँगा, एक रघुकुल का एक डायलॉग है कि एक कहावत है कि रघुकुल रीत सदा चली आई, जान जाए पर वचन ना जाए। और ऐसा ही वचन आदि पुरुष के मेकर्स ने ऑडियंस के साथ दिया था कि हम, हम, हम आपको ये फाइनल ट्रेलर है और हम पिक्चर्स में आपको कभी भी निराश नहीं होने देंगे।
हम्म।
तो ये पता नहीं कौन सा वचन वो निभा रहे हैं, तो मुझे तो नहीं लगता कि डेढ़ सौ पचास फ्री में भी कर दो तो भी मुझे नहीं लग रहा लोग देखने जाएंगे।
कोई भी नहीं देखने जाएगा।
ये बात बिल्कुल आपने सही कहा। और सबसे बड़ी बात है, यहाँ पर पूरा तरह से आहत करने का काम जरूर किया गया है। मैं ये पूरा बात मतलब जब मुद्दा को देखा, मैं देखने ही नहीं गया। पहले बात तो मैं मूवी देखने जाता नहीं जल्दी, और सोचा था इस बार आदि पुरुष कम से कम एटलीस्ट अपने घर पे जरूर देखूंगा, लैपटॉप में जरूर देखूंगा, लेकिन अब ये भी कैंसिल कर दिया क्योंकि एक अपमान को मैं नहीं देख सकता।
हम्म।
शायद हो सकता है मेरा घृणा का भाव जो है वो पर, पराकाष्ठा पर चली जाए, मतलब एकदम ऊपर चलती चली जाए।
हम्म।
तो इसलिए मैं सोचा कि नहीं, इन लोगों का जो आदत है बॉलीवुड वालों की शायद बहुत गिरती जा रही है। इन लोगों ने पूरा तरह से लैंग्वेज पर कमांड जो है ना उसको बिल्कुल खो दिया है, जैसे मन कर रहा है वैसे बना दे रहे हैं।
हम्म। जी।
और इनकी जो कैरेक्टर देने की मतलब जो है टेंडेंसी वो भी काफ़ी अलग होती जा रही है, जो लोगों को ना पसंद आ रहा है। और दूसरी बात, भ-, भक्ति भाव वाला जो चीज़ होता है, एक मतलब चलिए इंटरटेनमेंट के लिए सब चीज़ चल जाएगा थोड़ा देर के लोग अगर पसंद करें तो, लेकिन आस्था से खिलवाड़ अगर हो तो ये कतई नहीं चल स-, चल पाएगा।
ये कतई बर्दाश्त नहीं
और ये हिंदुस्तान हो या किसी भी मुल्क में या किसी भी देश की बात करें, उनके स-, आ, संस्कृति के साथ, आस्था के साथ आप खिलवाड़ नहीं कर सकते हैं।
जी बिल्कुल कशिश, मैं बताना चाहूँगा भारत से लेके नेपाल तक कहीं वहाँ भी लोग जो है इसको पसंद नहीं कर रहे, उनको भी पता है क्योंकि सीता माता आप, आपको पता है श्री राम जो है वहाँ से तो लोग काफ़ी ज़्यादा उसको बहिष्कार कर रहे हैं।
नहीं कर सकते। वो नेपाल से थे
और वहीं मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि सबसे ज़्यादा मुझे, मुझे जो समझ नहीं आई कि कास्टिंग जो Om Raut ने किया है कि श्री राम का रोल पहली बात प्रभास को देना ही नहीं चाहिए था। अगर आप देखा जाए श्री राम कितना स-, स-, सुंदर और शांत स्वभाव के थे, उनको कभी गुस्सा आता ही नहीं था।
क्योंकि वो अभी भी जी
इसी वजह से लोग बोलते हैं ना कि ये श्री राम की तरह बनो, ज़्यादा आप एंगर मत लाओ।
उनको इसीलिए मर्यादा पुरुषोत्तम बोला जाता
और जो प्रशा-, जो प्रभास का जो रोल था वो लक्ष्मण का रोल जो होना चाहिए था, और लक्ष्मण बिल्कुल शांत खड़े हैं, जबकि लक्ष्मण ऐसे थे कि अब जो एक भाई पे उंगली उठा दे उसका हाथ काट देते थे, इस तरह का उनमें रुद्र जो है उन पे वो
है। जी।
हमें तो कभी कभी लग रहा है कि इस
चीज़ था।
इसमें तो सार सबके ही वो चेंज करे हैं
मूवी को डायरेक्टर जो है ना वो सीखने की पूरी कोशिश करी है कि बनता कैसे है, रियल में ना किरदार सही दे पाए और ना ही कंटेंट सही दे पाए।
उन्होंने। जी।
भी मैं तो ये कहता हूँ कि अभी भी आपके पास टाइम है, आप ऑडियंस से माफ़ी मांग लीजिए और आप ये बोल दीजिए हमसे गलती हो गई है, शायद फिर जाके आपको कुछ माफ़ कर दे। लेकिन
अंकित, एक चीज मैं ऐड करना चाहूंगी, इसमें जो पांच डायलॉग्स थे वो अभी इन्होंने चेंज कर दिए हैं। उसके बाद मैं एक सेकंड, वही
अब देखिए, मैं अब वही बात है ना, किसी, किसी को आप, किसी को एक बार आप तमाचा मार दो और फिर बोल दो सॉरी, तो दर्द तो उसको हो रहा ना।
हर्ट करके, हाँ, तो वही उन्होंने जो डायलॉग बोले थे वो उसके बाद चेंज कर दिए, लेकिन फिर भी वो चीज तो हमें पता है ना कि वहाँ क्या था,
यार कशिश, 600 करोड़ रुपए लगाए हैं और हनुमान जी की लिपसिंग मैच नहीं हो रही।
वही वहां पे क्या था और इन्होंने क्या डाल दिया। ऐसे सारे डायलॉग जो है वो बहुत ही वाहियात लग रहे हैं, मैं ये वर्ड यूज करूंगी यहाँ पे। और एक चीज इन्होंने ये भी बोला मनोज मुंतशिर जी ने कि जो है ना, जब आप ये मूवी पहले तो आदि पुरुष और ये रामायण इन सब ये सब उन्होंने ऐड करा, उसके बाद ये बोला कि जब आप वहां देखने जाओगे तो इसमें आप खुशी हो, मतलब हंसते हुए बाहर आओगे।
अरे
नहीं, हंस रहे हैं,
ये
पहले ट्रेलर में ही
हंस रहे हैं हम।
रामायण है या फिर कॉमेडी मूवी
क्लियर हो गया था जब बजरंगबली का लुक बनाया था और लुक में ये गायब कर, भाई अगर ठीक है दे रहे हो तो ये कहाँ से गायब हो गया, ये रहेगा तो ये कहाँ से
हाँ। हाँ। हाँ
वही
गायब हो जाएगा।
जी बिल्कुल। और
ये
नेचुरल बी नेचुरल ना,
मैं, मैं
उनको जॉनर ही नहीं समझ आ रहा।
सीरीज कॉमन सेंस यार, ये नेचर के थ्रू आता है।
हाँ नहीं, हम हंसते हुए बाहर आए हैं, लेकिन मेकर्स के ऊपर लोग आए हैं हंसते हुए बाहर।
वही उनको यही नहीं समझ आया कि जॉनर कौन सा बनाया उन्होंने, कॉमेडी बनाया या फिर क्या बनाया।
और वहीं अगर हैप्पी, बिल्कुल हैप्पी दिखाया है, रा, रावण जो है चमगादड़ के ऊपर बैठ के आ रहा है, तो पुष्प विमान कहाँ गया जो हमने सुना था पुरानी कहानियों में?
वही वो विमान में आते थे, यहाँ पे एक चमगादड़ में आए
ये यही ना बोल रहे हैं, ये सीखने की कोशिश करें कि मूवी बनता कैसे है और कंटेंट को जो लाया गया ना इस मूवी में, तो वो बेचारे मनोज मुंतशिर इतने ज़्यादा लिखने में व्यस्त हो गए थे कि उनको रामायण पढ़ने का टाइम नहीं मिला। वो झूठ बोल रहे हैं कि वो, वो कथाओं में और लोगों को जो कथावाचक हो तो उनसे सुनो।
और अपने आप को बहुत बड़ा सनातनी बनाते हैं।
अरे भैया सुनने से मान लो मेरा भाव है, हो सकता है प्रेम वश वो कथावाचक ने बोल दिया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सच्चाई से आप मुंह मोड़ दीजिएगा। आपने ग्रंथ को नहीं पढ़ा है लेखक साहब जी, आपने ग्रंथ को नहीं पढ़ा है, आप लिखने बैठ गए हो और सिर्फ और सिर्फ कहानियां, कहानियां और सच्चाई में अंतर होता है।
बिल्कुल। हम्म। जी।
रामायण सच्चाई है, कहानी सिर्फ नहीं है, वो एक रियलिटी, एक दौर का वो रियलिटी रह चुका है। इस बात को समझना जरूरी था उनको इस मूवी को लाने से पहले।
जी, और वहीं पर हैप्पी मैं भी कहना चाहूँगा कि जापान जो आपने कार्टून देखी होगी, जापानीज रामायण आई थी बहुत पहले जब हम स्कूल में होते थे, एक वो आती थी, एक कार्टून एनिमेटेड
हाँ, कार्टून वाला।
हाँ हाँ एनीवे,
आती, वो जापान के लोगों ने बनाई, जापानीज लोगों ने बनाई है। तो वहाँ के लोग जब अगर ये जितनी पुरानी रामायण आई ना सबको देख लेते ना, सिर्फ सिर्फ देख लेते सबको, तो इससे अच्छी मूवी बन जाती।
बिल्कुल सही बात बोला आपने, वही तो बोल रहे हैं, ये सिर्फ और सिर्फ सुनने पर और अपने हिसाब से सीखने की कोशिश किया है इन लोगों ने। मैं तो यही कर रहा हूँ, सीखने की कोशिश किया है।
आधा अधूरा अधूरा ज्ञान बहुत खतरनाक होता है।
अधूरा ज्ञान बहुत खतरनाक होता है और यही खतरनाक आज हमारे सामने, हमारे यूथ के लोगों के बीच में और बच्चों के बीच में जाएगा। क्या ही संदेश ये देना चाहते हैं कि कितना इतना बदलाव जो लाया है, ठीक है चलो आप अगर इससे इंस्पायर होकर के, रामायण से इंस्पायर होकर करो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन नजर भी आना चाहिए कि हाँ रामायण की तरह है कुछ, है ही नहीं उसमें ना कुछ।
बच्चे देखते हैं
मतलब अब तो अगर बच्चों की बात करें, बच्चे तो ऐसे बोलेंगे बड़े होके कि आ, रामायण का एक तो हीरो था जिसका नाम था श्री राम, फिर तो ऐसे वो टपोरी लैंग्वेज में बोलेंगे।
यही बात तो बोलेंगे, बिल्कुल ऐसे बोलेंगे।
हाँ।
जब आप कहोगे तेरे बाप की, तेरे बाप की, तेरे बाप की, तो ये तेरी मूवी तेरे और तेरे वो प्रोड्यूसर साहब की, माफ करना, ऐसे मूवी हम तो कतई मतलब बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे।
हाँ, तेल तेल तेरे बाप का।
और
जी।
हनुमान जी जो चंचल थे लेकिन वो टपोरी नहीं थे, मैं
ऐसे अगर मूवी आते हो
हम्म।
ये लाइन बोलूंगी।
और मेघनाथ उनको धक्का मारते हुए गिर जाते हैं।
वो गिर जाते हैं, वो इतनी जगह उनको डर रहा हुआ दिखाया गया।
जिसको कोई अस्त्र नहीं मार सकता, जिसको ब्रह्मास्त्र से भी बचने का वरदान है, जिसके पास नौ विधियां हैं, आठ सिद्धियां हैं, वो उसको कोई धक्का मार के वो नीचे गिर जाएंगे।
कोई धक्का मार के गया।
वही
और बजरंग बली की बात करो, साक्षात महादेव को रुद्र अवतार थे,
जो जिसने लक्ष्मण जी की जान बचाई, जिसको अ, विष्णु जी का हाथ कहा जाता है, आधा कंधा कहा जाता है, उसकी संजीवनी बूटी वो इतना बड़ा पहाड़ उठा के लाए और वो एक धक्के से गिर जाएंगे।
इसमें तो संजीवनी बूटी का भी डायलॉग चेंज कर दिया था।
हर डायलॉग बदले हुए हैं,
हम्म।
हाँ
हर इनके पास अधूरे, आपने अब जस्ट बोला ना अधूरे ज्ञान बहुत खतरनाक होते हैं, यही अधूरे ज्ञान के साथ ये प्रस्तुत हुए।
हम्म।
और जो खतरनाक इसका अब रोड मैप तैयार हो चुका है लोगों के बीच में कि इनकी मूवी अब ऐसे नहीं देख सकते हैं। हो सकता है इनके आने वाले भी अब शायद उस पर भी इम्पैक्ट इसका पड़ेगा, वो बिल्कुल नजर आ जाएगा कि अब लोग इनकी मूवी को पसंद नहीं करेंगे, क्योंकि उन्होंने जो हरकत किया है ना, टपोरी वाले
बिल्कुल पड़ेगा।
हम्म।
हरकत, वो पसंद नहीं आएगा किसी को।
जी बिल्कुल। और कशिश, मैं लास्ट में, हाँ,
वो बाहुबली के अवतार से तो निकल ही नहीं पाए प्रभास, इसमें भी वो ऐसा लग रहा है हम बाहुबली ही देख रहे हैं।
तो कशिश, मैं आपसे ही पूछना चाहूंगा, लास्ट में आप ऑडियंस जो देखने जा रही है उनको क्या कहेंगे आप, क्योंकि आप देख के आ चुके हैं मूवी।
मैं देख के नहीं आई हूँ, मैं सा-, सच कहूंगी, हाँ मैं आधे में से उत-, अ, उठ के आ गई, क्योंकि ये मूवी मैं, अ, अ, हनुमान जी को बहुत मानती हूँ।
आज इंटरवल से उठ के आ गए।
मैं अयोध्या से हूँ, मैं भगवान राम श्री, श्री राम को, हनुमान जी को, सीता जी को, सबको बहुत मानती हूँ। और जहाँ पे मेरे भगवानों के खिलाफ ऐसे दिखाया जा रहा है, उनको गलत पोर्ट्रे किया जा रहा है, बच्चे जा रहे हैं, बूढ़े जा रहे हैं, अ, छोड़ो बूढ़ों की बात तो छोड़ो, हम यूथ हैं, हमें इतना बुरा लग रहा है तो बच्चे जब, अ, देख रहे हैं वो सब बोल रहे हैं कि हमारे हनुमान जी ऐसे हैं पापा, हमारी सीता जी ऐसी हैं, हमारे राम जी ऐसे बोलते थे।
तो वो उससे मेरे को बहुत बुरा लगा, इसलिए मैं बीच से उठ के आ गई। और मैं सबसे यही गुजारिश करूंगी कि प्लीज़ ये मूवी मत देखना, क्योंकि जैसे मुझे बुरा लगा है आप सबको भी बुरा लगेगा और सबको फिर उनकी फीलिंग्स मैं समझ सकती हूँ, इसलिए प्लीज़ ये मूवी मत ही देखना।
देखिए हम तो दोस्तों बोल ही सकते हैं, आगे आपका फैसला है। अगर आपको सच में जाननी है इस कहानी की सच्चाई कि हाँ आदि पुरुष को कुछ लोग समझ रहे हैं कि लोग इसका इमेज खराब करने के लिए ऐसा बोल रहे हैं, आप खुद जाके देख लीजिए एक बार, देखने में कोई हर्ज नहीं है, जाके देखिए और खुद आप उसके बाद बताइएगा कि आपका रिस्पॉन्स कैसा था। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। अगर आपको हमारी जो भी हमने आपको चीज़ें बताई हैं आप भी उससे हाँ बिल्कुल हैप्पी लास्ट आप एंडिंग आप ही कीजिए।
लेकिन एक पॉजिटिव संदेश मैं देना चाहूँगा, लास्ट लास्ट एंडिंग करना चाहता हूँ। ये मूवी जैसा भी आया, लेकिन मुझे एक बात की खुशी है कि आज का जो मेरा युवा है या बच्चे हैं या बुजुर्ग हैं, उन्हें अपनी रामायण की सच्चाई पता है, जो गलतियां निकाल पाए।
पता है।
शुक्र है कि उन्हें पता है रामायण, अगर नहीं पता होता तो ये तो गलत परोस करके हमें गलत ही सिखा जाते कि रामायण में ऐसा था।
जी बिल्कुल।
शुक्र है इस बात के। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सबको ये मूवी बेशक खराब लगेगा, लेकिन आपको अपनी रामायण और पढ़ने की जरूरत है, और आप पुस्तक से पढ़कर, ग्रंथों से पढ़कर, पुराना रामायण देख करके भी आप अपने संस्कृति को और ज़्यादा से जान सकते हैं और अपने आस्था को और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल, हैप्पी ने बिल्कुल सही कहा, अगर कहा है, और अगर आप भी इस चीज़ से एग्री करते हैं तो बिल्कुल हमें बताइएगा कमेंट सेक्शन में। बाकी इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, जय श्री राम।